Hello Dosto aaj ke is video me Hum baat karne vale hain GLO vs MID Gloucestershire versus जो है Middlesex T20 Blast का जो है वैलिडिटी है T20 Blast का मैच नंबर जो है यहाँ पे मत जानो। यहाँ पे जो है आपको बहुत ही अच्छे से जो है स्टैट्स और इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिलेगी। स्पेशली अगर मैं बात करूँ तो ग्लूकसायर और जो है मिडिलेक्स के बीच में रिसेंटली जो है एक टेस्ट मैच भी हुआ था। अगर आपको याद नहीं है तो मैं आपको वो भी चीज़ बताऊंगा। उससे पहले यहाँ पे थोड़ा सा चीज़ें जो है मैच के बारे में जान जाते हैं। T20 Blast का ये जो है साउथ ग्रुप का मैच है और ग्लूकसायर अपना जो है बारहवां मैच आज खेलेगी और मिडिलेक्स की टीम भी जो है अपना आज बारहवां मैच खेलेगी, जिसमें अगर आप देखोगे तो मिडिलेक्स की टीम जो है बॉटम से सेकंड पोजीशन पे है, जबकि अगर आप देखोगे तो इनको जो है एक मैच जीतते भी हैं तो टॉप फाइव में जो है ये टॉप फोर में जो है पहुंच जाएंगे ग्लूकसायर की टीम। ठीक है, तो ग्लूकसायर के वर्सेस ग्लूकसायर की जो टीम है उनके पास थोड़े से चांसेस हैं कि टॉप फोर में जो है जगह बनाने के लिए, लेकिन मिडिलेक्स की टीम जो है यहाँ पे इनके पास जो है चांसेस नहीं है। ठीक है, लास्ट मैच क्या हुआ था, जो इनका टेस्ट टेस्ट मैच हुआ था, तो टेस्ट मैच का आपको जो है हम ब्रीफ स्कोर कार्ड दिखा देते हैं। ये जो है टेस्ट मैच हुआ था अभी रिसेंटली, जहां पे जो है ग्लूकसायर की टीम ने जो है विन किया था एक रन से। आप जो है ये स्कोर कार्ड पढ़ लीजिएगा, इससे आपको काफ़ी जो है हेल्प मिलेगी। यही सारे प्लेयर्स जो है इन्हीं में से कुछ प्लेयर्स हैं जो कि आज वाले मैच जो है खेलने वाले हैं, तो आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात करते हैं अपनी मैच की प्रेडिक्शन की। तो भाई देखो, बहुत ही मेहनत करी है और इतनी सारी डिटेल्स आपके लिए लेकर आया हूँ, तो यार वीडियो को लाइक यार जरूर से कर देना। आपका एक लाइक जो है हमें काफ़ी मोटिवेशन देगा, एनर्जी देगा और जो है ऐसे ही मेहनत करने के लिए जो है हमें प्रेरित भी करेगा। तो आप जो है आप भी प्रेरित होइए हमारे कहे हुए शब्दों से और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक है, अब मैच के बारे में बात करते हैं। GLO vs MID T20 Blast का ये मैच जो है खेला जाएगा College Ground जो है Cheltenham चेंताहम चेंताहम ऐसे करके नाम है, England के ग्राउंड पे। इस सीजन जो है यहाँ पे मैचेस नहीं हुए हैं, यहाँ पर जो है बिल्कुल ही फ्रेश विकेट है। सात बजे से मैच स्टार्ट होगा। यहाँ की जो विकेट है ना, एक जो है नॉर्मल विकेट आप मान सकते हो, बैलेंस पिच जो है बताई जा रही है, लेकिन आपको ही मालूम है T20 Blast में जो है अच्छे खासे जो है चौवे छक्के जो है देखने को मिलते हैं। 170 रन के ऊपर जो है स्कोर देखने के लिए यहाँ पे मिलता है और सेम जो है किस्सा आपको देखने के लिए यहाँ पर जो है मिल सकता है। विकेट कितने गिरते हैं तो जनरली एक इनिंग्स में जो है पाँच से छः विकेट गिरते हैं, तो वही लगभग बारह तेरह विकेट्स जो है गिरेंगे, इतना ही आप मान के चलना। ठीक है, यहाँ पर जो है ग्लूकसायर की टीम का जो है ये होम एडवांटेज भी रहेगा, इन्होंने यहाँ पे काफ़ी सारे मैचेस खेले हैं, सो मैं डेफिनेटली यहाँ पे बोल सकता हूँ ग्लूकसायर की टीम जो है यहाँ पे विन कर सकती है और आपकी जो है फेवरेट जीएलओ की टीम जो है आपकी और हमारी जो है फेवरेट रहने वाली है। सो इसके ज़्यादा प्लेयर्स हम लेने का अपनी टीम में जो है ट्राई भी करेंगे। ग्राउंड की स्टैट्स की अगर हम बात करें, टोटल नौ मैचेस जो है इस ग्राउंड पे खेले गए हैं। एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम का 168 है, बैटिंग यहाँ पे फर्स्ट करने वाली टीम ने तीन बार जीता है, जबकि बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने यहाँ पे पांच बार जीता है। ग्लूकसायर की टीम ने यहाँ पर जो है यार हाईएस्ट 212 रन का स्कोर किया था, ठीक है, और हैम्पशायर की टीम का यहाँ पे लोएस्ट स्कोर जो है 116 रन है। स्कोरिंग पैटर्न की अगर हम बात करें इन नौ मैचेस के हिसाब से, दो बार 150 रन से नीचे का स्कोर बना है 150 से 170 रन के बीच में तीन बार बना है 170 से 190 के बीच में दो बार और 190 से अब जो है यहाँ पे दो बार बना है। पूरा जो है यहाँ पे प्रीव्यू आप देख के जाइएगा, लास्ट में आपको बहुत ही मजा आएगा। अगर हम बात करें जो इन्होंने मैच खेला था 25 जुलाई 2019 को हेड टू हेड जो मैच खेला था, सेम ग्राउंड पे जो है दोनों ही टीम ने खेला था। मिडिलेक्स की टीम 148 की थी और यहाँ पे ग्लूक्सायर की टीम जो है 151 करके जो है यहाँ पे विन कर गई थी। लेकिन अगर आप देखोगे इस मैच में जो है भाई अच्छे खासे विकेट्स गिरे थे और सिर्फ दो विकेट से जो है यहाँ पे ग्लूक्सायर की टीम जो है उन्होंने विन किया था। टोटल जो है इस मैच में सत्रह विकेट्स गिरे थे। उसके पहले अगर हम बात करें यहाँ पर तो 27 जुलाई 2018 को जो मैच खेला गया था ग्लूक्सायर वर्सेस जो है गोलमोरोगन की टीम के यहाँ पे अगेंस्ट में खेला गया था मैच इस Venue पे। वहाँ पे एक वन नाइन्टी सेवन जो है यहाँ पे जीएलओ की टीम ने किया और यहाँ पे जो है ग्लो मॉर्गन की टीम ने जो है 167 किया था। जीएलओ की टीम ने जो है 30 रन से ये मैच विन किया था। वेदर फोरकास्ट की बात करें 18 डिग्री टेम्परेचर रहने वाला है, 18 से 22 डिग्री टेम्परेचर रहेगा, ठीक है। बारिश आने के चांसेस नहीं है, 5 किलोमीटर प्रति जो है घंटे की रफ्तार से यहाँ पर हवा भी चलेगी। ह्यूमिडिटी जो है 76% बताई जा रही है, तो अच्छा है वेदर, वेदर जो है अच्छा है। आप इस मैच में भी मुझे अच्छा लग रहा है और आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। दोनों ही टीम की रिसेंट परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे ग्लूक्सायर की जो टीम है वो अपने बैक टू बैक जो है दोनों ही टीम जो है मैच जो है हार के आ रही है। और अगर मैं बात करूँ मिडिलेक्स की टीम की, तो मिडिलेक्स की टीम अपना लास्ट वाला मैच जो है हार के आ रही है, उसके पहले उन्होंने दो मैचेस विन किए थे। अगर हम बात करें यहाँ पर दोनों ही टीम की जो है कंपैरिजन अगर आप करोगे तो ग्लूक्सायर की जो टीम है इनके पास जो है स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइनअप है, बैटिंग लाइनअप इनकी जो है काफ़ी अच्छी है और डेथ में जो है ये इनके पास जो है मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन है वो जो है काफ़ी अच्छे जो है डेथ में भी जो है मतलब जो लास्ट ओवर आते हैं ना उसमें काफ़ी अच्छे से जो है चौवे छक्के मारते हैं और बहुत लंबे लंबे जो है छक्के मारते हैं, भाई पिटाई अच्छे से कर देते हैं, अच्छी खबर लेते हैं। और इनके पास जो है बॉलिंग लाइनअप भी जो है मिडिलेक्स के अगेंस्ट में अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा है। सो आप डेफिनेटली यहाँ पे मान के चल सकते हो कि जीएलओ की टीम जो है विन करने वाली है। लास्ट थ्री मैचेस की अगर मैं बात करूं 17 जून 2021 यानी कि इसी सीजन में जो मैच खेला गया था रेड रेड राड रेड है, रेड नहीं है, आर ए डी राड है, राडलेट क्रिकेट क्लब जो है रेडलेट में खेला गया था ये मैच। और ये जो है मैच यहाँ पे जो है आप मिडिलेक्स की टीम ने जो है डीएलएस मेथड की वजह से जो है विन किया था। 11 अगस्त 2019 को खेला गया था मैच, ये मैच जो है यहाँ पे ग्लूक्सायर की टीम ने 9 रन से विन किया था, डीएलएस मेथड की वजह से ही जो है विन हुआ था। उसके पहले अगर आप देखोगे 25 जुलाई को जो मैच किया कि खेला गया था उसमें मिडिलेक्स की टीम ने जो है विन किया था, यानी लास्ट के तीन मैचेस में दो मैच तो मिडिलेक्स की टीम ने विन किया है। तो कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे ऑन पेपर आपको दिख भी रहा होगा कि यार मिडिलेक्स की टीम जो है स्ट्रॉन्ग है। वैसे अगर प्लेइंग इलेवन की बात करें तो ग्लूक्सायर की टीम यहाँ पर जो है अकॉर्डिंग टू इनके लास्ट मैच, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है according to last match, last match में इनकी जो है यही प्लेइंग इलेवन थी। एम हामंड के साथ में यहाँ पे सी डेंट ओपन करेंगे, वन डाउन पे जो है बी हॉवेल है, उसके बाद गैलन फिलिप्स है, जेरम टेलर है और जेम्स ब्रेसी हैं और जॉर्जो स्कॉट हैं, टॉम स्मिथ है, डेनियल वॉरेल हैं, उसके बाद जोस सॉ हैं और मैथ्यू मैट टेलर हैं। तो ये इनकी प्लेइंग इलेवन बनती है और मोस्ट प्रोबेबली जो है यही प्लेइंग इलेवन इनकी ग्लूकशायर की जो है रहने वाली है। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कि कौन सा प्लेयर जो है बैटिंग कर लेता है किस तरह का और कौन सा प्लेयर प्लेयर जो है किस तरह का बॉलिंग कर लेता है, यानी कि प्लेयर रोल लिखा हुआ है। M Hammond left handed batsman, right arm orthodox जो है बॉलर हैं, C Dent left handed batsman है और विकेट कीपर हैं, और बी हवेल राइट हैंडेड जो है बैट्समैन है और राइट आर्म फास्ट जो है गेंदबाजी कराते हैं। Glenn Phillips right handed batsman और विकेट कीपिंग भी जो है कर लेते हैं। तो ये जो है चीज़ें आप पढ़ सकते हो। मिडिलेक्स की टीम की अगर हम बात करें तो मैक्स होल्डन के साथ में यहाँ पे स्टीवन जो है जाई जो है वो ओपन करेंगे, उसके बाद क्रेनवेल है, फिर डेरियल मिचेल है, जे सिम्पसन है, लूक होमेन है, उसके बाद नाथन सोटर है, फिर टॉम हेलम है, मुजीबुर रहमान है, ब्लैक कुलेन है और स्टीवन फिन है जो कि इनके टीम के कैप्टन है। तो मिडिलेक्स की ये जो है प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। इनके जो है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने प्लेयर रोल लिखा हुआ है जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, तो प्लेयर रोल भी आप जरूर से पढ़ लीजिएगा। दोनों ही टीम की तरफ से अगर मैं बात करूं तो ये इस Venue पे जो है इनका रिकॉर्ड है। जे सिम्पसन ने इस Venue पर जो है एक मैच खेला है, उस मैच में जो है बयालीस रन किए हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट अगर आप देखोगे 144 का स्ट्राइक रेट, रेट था। ई स्नैक जे जो है एक मैच खेले हैं, चालीस रन इन्होंने किया है, एक सौ तिरपन का स्ट्राइक रेट है। और अगर मैं बात करूं एम हामंड की, दो मैचेस खेले हैं, इकतीस दशमलव पाँच रन इनका है एवरेज हर मैच में और जो है 180 रन का इनका स्ट्राइक रेट है। बी हवेल ने भी दो मैचेस खेले हैं, सोलह दशमलव पाँच का जो है रन रेट है इनका और एक सौ बाईस की स्ट्राइक रेट से जो है इन्होंने भी रन किए हैं। जेरम टेलर दो मैचेस खेले हैं, बारह रन पर जो है मैच किया यहाँ पे जो स्ट्राइक इनका है और इस हंड्रेड का स्ट्राइक रेट है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं बी हवेल का, दो मैचेस खेले हैं, तीन विकेट लिए हैं और सात की इकोनॉमी है, इकोनॉमी काफ़ी अच्छी है बी हवेल की। और एस फिन ने भी जो है एक मैच खेला है, तीन विकेट लिए हैं, सॉरी तीन रन, तीन विकेट लिए हैं इन्होंने, रन नहीं है, ये जो है यहाँ पे आप विकेट कर लीजिएगा और ये विकेट है। तो इन्होंने तीन विकेट लिए हैं एक मैच में और सात दशमलव पाँच जीरो का इनका इकोनॉमी है। टॉम हेलम की अगर मैं बात करूं, एक मैचेस के लिए हैं, दो विकेट लिए हैं, आठ दशमलव सात पाँच का इकोनॉमी है। आर हिंग्स की बात करें, दो मैचेस के लिए हैं, सिर्फ एक विकेट मिला है, सात की इकोनॉमी है। और एन सॉटर जो है इस ग्राउंड पे काफ़ी अच्छा करते हैं, इस ग्राउंड पे उनकी अगर आप देखोगे एक मैच खेला है, एक विकेट लिया है और छः दशमलव सात पाँच का इकोनॉमी है। टॉप पिक्स की अगर मैं बात करूं जीएलओ की तरफ से, हामंड रहेंगे, हॉवेल रहेंगे, फिलिप्स रहेंगे, जे सॉ रहेंगे। मिडिलेक्स की तरफ से स्नेकजी रहेंगे, डी डेरियल मिचेल रहेंगे, उसके बाद जो है सॉटर रहेंगे और यहाँ पे फिन रहेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन चलिए आगे देखते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, भाई मेरे Telegram Channel काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। Telegram Channel की लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है और ये जो है टेलीग्राम का चैनल है अपना। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग Telegram Channel पे जुड़ चुके हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक करोगे आपको लिंक मिल जाएगी, या फिर आप सिंपली जो है Royal Indian यूट्यूब भी लिखकर आप Telegram Channel पर जुड़ सकते हो। Telegram Channel बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, आप जरूर से जुड़िएगा। Dream11 पे अपनी जो है टीम क्रिएट कर लेते हैं और आज तो भाई मतलब बहुत ज़्यादा मैचेस हैं यार, और मैं लगभग मोस्टली मैं ट्राई करूंगा सारे मैचेस मैं लगभग लगभग कवर करूं। विकेट कीपर सेक्शन में बात करें, जेम्स ब्रेसिंग है, इंटरनेशनल जो है मैचेस भी खेलने का इनका जो है एक्सपीरियंस है, बट यहाँ पे हमें अच्छी अच्छी ऑप्शंस मिलती है, गैलन फिलिप्स और जो है जे सिम्पसन। सिम्पसन कुछ खास ऑप्शन नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग में यार जरूर से ट्राई करना बनता है। यहाँ पे गैलन फिलिप्स के साथ में जाऊंगा। बैटिंग सेक्शन में बात कर तो स्नेकजी जो है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी जबरदस्त चॉइस रहेंगे, थोड़े से बॉलिंग भी करा रहे हैं आजकल, तो बढ़िया चॉइस है। सी डेंट को अपनी टीम में मैंने रखा है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कॉकबेन की, तो कॉकबेन शायद से ये मैच ना खेलें और जी वैन बुरेन भी ये मैच ना खेलें। एम हामंड जो है अच्छी चॉइस है, बढ़िया चॉइस है, ओपन करेंगे, बढ़िया चॉइस है, जरूर से रखिएगा। होल्डन भी अपनी टीम के लिए जो है ओपन करेंगे, आप जो है इनको भी अपनी टीम में रख सकते हो। और यहाँ पे जो है क्रेनवेल, तो इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को अगर आप रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यार दोनों प्लेयर्स के साथ में जाओ, दोनों ही काफी अच्छे हैं। यहाँ पे फिलहाल के लिए मैंने जो है होल्डन को अपनी टीम में लिया हुआ है। परसेंटेज पे आप मत जाइएगा, सिलेक्शन पे बंदा जो है ओपन करेगा, ये जो है सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, ये जो है सबसे बड़ी जो है यहाँ पे हमारे लिए चीज है। बी हॉवेल को लिया है, डेरियल मिचेल को अपनी टीम में लिया है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो देखो दूसरी कोई खास ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलती है। आपको अगर लेना है तो यहाँ पे एल होमन को ले सकते हो, जेरम टेलर, इन दोनों में से जिसको भी चाहो अपनी टीम में आप लेके जा सकते हो। एल हॉलमैन जो है थोड़े से अच्छी चॉइस यहाँ पे रहने वाली है। बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो एस फिन डेफिनेटली आपकी टीम में होनी चाहिए। उसके बाद जो है डी वोरेल यार बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, लेकिन जो है ये जब चलता है तभी चलता है, अदरवाइज जो है मैक्सिमम फ्लॉप होता है। जे सो अच्छी चॉइस है, इनको अपनी टीम में लूंगा और एन सोवर को अपनी टीम में लूंगा। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे तो मैं मुजीबुर रहमान को अपनी टीम में जो है लेना चाहता हूँ, बट ये इनका जो है अभी आप देखोगे तो इनका जो है फॉर्म काफ़ी गंदा चल रहा है और कुछ खास जो है परफॉर्मेंस भी नहीं दी है, तो इसलिए जो है यहाँ पे आप इनको इग्नोर करके जा सकते हो। मेरी दिल की चॉइस है, मैं इनको जो है लेके जा रहा हूँ। अच्छी मुझे जो है जब भी मुजीबुर रहमान खेलते हैं, राशिद खान खेलते हैं, ऐसे प्लेयर्स को जो है अंडररेटेड प्लेयर ये नहीं है, बड़े प्लेयर्स हैं, इनको जो है आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए अपनी टीम से। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको देना है तो यार डेरियल मिचेल को यहाँ पे वह कैप्टनसी दूंगा और यहाँ पे स्नेकजी को जो है वाइस कैप्टनसी दूंगा। बाकी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे टीम का प्रीव्यू आपको पहले दिखाते हैं, उसके बाद जो है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपको ग्रैंड लीग की जो है रिकमेंड कर देंगे। टीम का प्रीव्यू आप देख लो, गैलन फिलिप्स है और एम हमंड है, सी डेंट है, ई स्नेकजी है, साथ ही साथ मैक्स होल्डन है, बी हॉवेल है और डेरियल मिचेल है, एन सोवर है, मुजीबुर रहमान है, एस फिन है और यहाँ पे जे सो है। आप चाहो तो यहाँ पे एस फिन को अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो या एन सोटर को अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो। मेरे दिल की चॉइस यहाँ पर जो है मुजीबुर रहमान को यार मैं ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, आप चाहो तो कर सकते हो।
अब देखो कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ पे मोस्टली लोग जो है आपको बहुत सारे आपके ओपोनेंट मिल जाएंगे जिन्होंने ग्लेन फिलिप्स को यहाँ पे कैप्टन किया होगा, या फिर सी डेंट को भी जो है कैप्टन वाइस कैप्टन किया होगा, या फिर ई स्नैक जी को भी जो है यहाँ पे इन्होंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया होगा। तो इन तीन पर आपकी निगाहें बनी रहनी चाहिए और ग्रैंड लीग पर इन तीनों को जरूर से आपको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना चाहिए। बाकी मेरे जो फेवरेट रहने वाले हैं वो आज के मैच में जो है यही मेरा तुरुप का इक्का है और मैं इसी टीम के साथ में जो है मोस्ट प्रोबेबली मैं पार्टिसिपेट करूंगा। तो I hope जो है हमारा ये वीडियो ग्लूक्सायर वर्सेस जो है मिडिलेक्स का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेशन वाला लगा होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।